इस मटन करी को खाएंगे तो सारे मटन की रस्पी भूल जाएंगे तो आज ऐसा कि मुह में पानी आजाए जाएका आएका कि मननी बस लिए इसे हमने करसे बनाया है आए देखते हैं वीडियो में वेलकम टू माई चैनल सफीना किछिन आज हम सेयर करेंगे आप से बहुत ही आ आजासान तो ट्राय करें आप भी बनाना इसे हमारे साथ घृत मतन करी बनाने के लिए 500 ग्राम लिया है मटन को अच्छे से दुलकर साफ कर लिया है कि इंडेक्शन आन कर लिया है पौट रखा गरम होने के लिए पौट गरम हो गया है एक बावल सरसो का टेल अट करते हैं सर्सो का तेल गरम हो गया है दो चोटी लाची तीन लॉंग दो तेज पत्ता एक टुपड़ा डाल चीन तेल में आड़ करते हैं कि खलेवर आने तब गरम कर दोते हैं तीन सो गराम स्लाइस में कटी हुई प्याज आड़ करते हैं तेल मर्चे से मिस्स कर लेते हैं दो मिनट के लिए पका लेते हैं प्याज में मटन एक करते हैं मटन को प्याज ची पाने में ही गलाना है दो चमट लेशम में रखका पेस्टर करते हैं मिक्स कर लेते हैं एक चमट नमक आड़ करते हैं अच्छे से मिक्स कर लेते हैं धकन मेडे माज पर पका लेते हैं धकन खोल कर मटन में मसाले अट करते हैं लाल मिर्चा पोड़र दो चमट एक चमट एक चमट चमट अल्दी पोड़र अट करते हैं एक चमट धन्या पोड़र अट करते हैं एक चमट चमट काली मिर्चा अट करते हैं लाल मिर्चा पोड़र अट करते हैं लाल मिर्चा अट करते हैं लाल मिर्चा पोड़र अट करते हैं सबी चीज़ों क अच्छे सी मिक्स कर लेते हैं इस लाल मिर्चा पोड़र अट करते हैं मीट में सबी मसालों क अच्छे सी मिक्स कर लेते हैं मटन में सभी चीजों को मिक्स कर लिया है, ढग कर दीमी आज पर पका लेते हैं मटन को दीमी आज में ही पकाएंगे, जिसे मटन अच्छे से यल जाएगा, और मसाला भी अच्छी तरह से भून जाएगा दो चमंजने पत्ति आट करते हैं, मटन करी अच्छे से भून गई है, तेल छोड़ने लगा है, करी बनाने के रहे आधा किलाज पानी आट करते हैं, अच्छे से मिक्स कर देते हैं दखकर मेडिया माज बाइगा, वीस मिनट के लिए फका लिए गल दे, एक चमंज क्योरा वाटर रेक करते हैं, क्योर्य वाटर की अच्छे से लिश्ट कर लेते हैं चेक करते हैं और मॉतन करिए इच्छे से घर रही है बंगर तयार हैं ब्लाद अच्छा कलर आया है इंडेक्शन बंद कर देए जिसा उट कर लेते हैं इसे हमने कैसे बनाया है, आये देखते हैं वीडियो में, बहुत ही जायके दाब, लाजवाब, मठन करी बनकर तयार है, सर्व करने के लिए, इस मठन करी को खाएंगे, तो सारे मठन की रस्पी गूल जाएंगे, स्वाद ऐसा कि मुझ में पानी आजाए, जायका ऐसा कि मन में बस दया है, इतना दिखने में अच्छा है, उतना खाने में लाजवाब है, इस रस्पी को आप जरूर ट्राइ करें, आप भी बनाएं और खाएं, दिवाय करें, अपने फैमिली और फ्रेंड में सेयर करें, अगर आप ने भी तक हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, से सब्सक्राइब करें, यह आप लोगों की तरफ से हमारे लिए प्यार होता है, देज़े अपनी सफीना खान को इजाज़त, मिलते हैं एक नए वीडियो में, एक नए रेस्पी के साथ, थैंक्स भारवाची में माई वीडियो, कर दो में माई भारवाची में माई वीडियो भीडियो,